Hello students and welcome back to our channel Siraj Shaikh degree study. आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं TYBAF and TYBCOM का फाइनेंशियल अकाउंटिंग सब्जेक्ट, जिसमें हम कवर करने वाले internal reconstruction. तो स्टार्ट करेंगे आज का क्लास। चलिए अब we are going to start with the topic that is internal reconstruction. तुम लोग में से कोई भी एक सिंपल वर्ड में, मेरे को अकाउंटिंग नॉलेज नहीं चाहिए, बेसिक रिकंस्ट्रक्शन का मतलब। हाँ बोल, क्या बोल रही है? कुछ बोला तूने? फिर से कंस्ट्रक्शन का मतलब काम, अच्छा फिर से कर, ओके ठीक है। और कोई? नहीं नहीं ऐसा नहीं, ये रिनोवेशन था, मैंने रिकंस्ट्रक्शन पूछा, डिफरेंट हुआ ना, बराबर। रिनोवेशन रिकंस्ट्रक्शन ऑलमोस्ट सिमिलर तो है, but you can't compare that. Anyone else? Reconstruct, rebuild, rebuild बोल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक मेरा प्रॉपर्टी है, उसमें रिपेयरिंग का काम करवाया या उसमें कोई चेंजेस करवाया, तो उसे मैं क्या कहता हूं, रिकंस्ट्रक्ट करवाया। दो फ्लोर था, एक फ्लोर और कंस्ट्रक्ट करवा दिया, तीन फ्लोर कर दिया। थोड़ा रिपेयरिंग का काम था उसको चेंज कर दिया, इंटीरियर चेंज कर दिया, हाँ या नहीं, रिकंस्ट्रक्ट करवाया। सर क्यों? लेकिन हो सकता है कि एज पर सोसाइटी मेरा बिल्डिंग बहुत जूना है, तो मुझे दूसरे आसपास के सोसाइटी के हिसाब से मेरा बिल्डिंग को करना पड़ेगा, तो जाके मेरे बिल्डिंग का वैल्यू बढ़ेगा, पैसा मिलेगा, इसलिए मुझे क्या करना पड़ेगा, रिकंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा। समझ में आया क्या? अब मैं पढ़ रहा हूं internal reconstruction. इंटरनल मतलब अंदर ही कुछ रिकंस्ट्रक्ट करना है। अब ये क्यों करना है? तो एज पर कंपनी, अभी हम कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हैं, तो कंपनी क्या करती है पैसा लाने के लिए, क्योंकि कोई भी कंपनी, जॉइंट स्टॉक कंपनी पैसा जो लाती है वो किससे लाती है, पब्लिक से लाती है। कैसे लाती है? शेयर इश्यू करती है और पैसा कनेक्ट करती है, हाँ या नहीं? तो जब मैं मेरा शेयर्स मार्केट में बेचूंगा तो सामने वाला बोलेगा अच्छा तुम्हारे कंपनी का शेयर का वैल्यू बताओ कितना है, इतना पैसा हम आपकी कंपनी में क्यों लगाए? बोलेगा मेरे पास इतना सारा प्रॉपर्टी है, हम लोग इतना प्रॉफिट कमा रहे हैं, हमारी लायबिलिटीज कम है, ये बताएगा ना वो। मतलब जब तुमको कोई बताएगा कि भाई ये कंपनी आपको इतना प्रॉफिट दे सकता है, तो तुम सोचोगे हाँ यार पैसा इन्वेस्ट करते अपने को प्रॉफिट मिलेगा, बराबर। हमारे कंपनी में इतना कैपिटल लगा हुआ है, इतने लाखों का कैपिटल लगा, हम लोग बड़े बड़े बिजनेस कर सकते हैं। जब तुमको ऐसा लगेगा नहीं यार इसका बहुत पैसा है, इसमें इन्वेस्ट करेंगे तो अपने को प्रॉफिट ही प्रॉफिट मिलेगा, तो आप उस कंपनी के शेयर्स परचेज करते हो। क्लियर? हाँ, अगर ये भाषा नहीं समझ में आ रहा है तो सिंपल भाषा में बेसिक, भाजी वाला, सब्जी वाला, बेसिक सब्जी वाला, दो सब्जी वाले बैठे हुए, एक सब्जी वाले ने मस्त पानी भी नहीं मार के रखा है और एक ने ऐसी धूप में सूखने रखा है। तुम किसके पास जाओगे? जिसने पानी मार के रखा है। क्यों? ताजा ताजा दिख रहा है, है उसके नीचे सब सड़ा हुआ, लेकिन ऊपर का जो माल है वो एकदम ताजा है। अपन जाएंगे किसके पास? बराबर है। क्यों? क्योंकि उसने उसको वैसा प्रेजेंट किया है। आओ मेरे सब्जी लो, दस दस रुपए, दस दस रुपए, दस दस रुपए। ये भी बेचारा दस दस बोल रहा है, लेकिन कोई जा ही नहीं रहा है क्योंकि सूखा हुआ है। इधर फ्रेश लग रहा है, ऊपर के तीन चार पत्ते अच्छे लग रहे हैं, बराबर है। तो तुम क्या करोगे? इसके पास जाओगे और पैसा इसको इन्वेस्ट करोगे, हाँ या नहीं? अंदर क्या है किसी को पता नहीं है। घर पे लाके क्या लेके आया मम्मी, दस का मिल रहा था। अरे दस का नहीं है तो दो रुपए का है, ठग दिया तेरे को। ऐसा होता है ना, तेरे साथ तो बहुत बार हुआ है। <laughs> तो इसका मतलब क्या है चैताली कि कंपनी क्या करता है, फॉल्स पिक्चर बताता है पब्लिक को और पैसा रेस कर लेता है, बराबर है। अब जब ऐसा पैसा रेस कर लिया है, इसका मतलब कहीं ना कहीं थोड़े टाइम के बाद तुम्हारा बिजनेस बंद होएगा। तो इसके लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, internal reconstruction करना पड़ेगा। क्यों? ताकि अपने को पता चल सके हमने क्या चीज गलत किया है। क्या मैंने मेरे कैपिटल का वैल्यू ज्यादा लगा दिया है, या असेट का वैल्यू ज्यादा लगाया है, या असेट का वैल्यू कम लगा के रखा है। तो इस टॉपिक में हम क्या करने वाले हैं, इस टॉपिक में हम एक कंपनी के बैलेंस शीट को, कंपनी का फाइनेंशियल पोजीशन को रिकंस्ट्रक्ट करने वाले हैं, जिसमें उसने जो कैपिटल का वैल्यू लगाया वो सही है या नहीं, क्रेडिटर्स का वैल्यू सही है या नहीं, दूसरी लायबिलिटीज का वैल्यू सही है या नहीं, असेट का वैल्यू सही है या नहीं, वो सब हम चेक करेंगे। अब बेसिक मुझे बताओ, लायबिलिटी मतलब क्या है? लायबिलिटीज का मतलब क्या है? पराया धन। हाँ, अब मैं बोल रहा हूं लायबिलिटीज का वैल्यू मैंने ज्यादा लिख के रखा है बैलेंस शीट में, तो मेरे लिए फायदा है कि नुकसान है? लायबिलिटी का वैल्यू अगर मैं बढ़ाता हूं तो मेरे लिए तो लॉस है, लेकिन वही जगह पे लायबिलिटीज का वैल्यू अगर मैं कम करूंगा तो, इन शॉर्ट अगर आपको क्वेश्चन बोलता है लायबिलिटीज का वैल्यू इंक्रीज करो तो आपके लिए क्या होगा, लेकिन लायबिलिटीज का वैल्यू डिक्रीज करो तो आपके लिए क्या होगा? समझ में आया? इधर यही देखना है, फायदा या नुकसान। असेट का वैल्यू बढ़ रहा है, लायबिलिटीज का वैल्यू बढ़ रहा है, असेट का वैल्यू कम हो रहा है, लायबिलिटीज का वैल्यू क्या हो रहा है वो देखना है और उसके हिसाब से फायदा और नुकसान के बारे में सोचना है। इसको कहते हैं रिकंस्ट्रक्ट करना। जैसे मैंने लायबिलिटीज के लिए किया वैसे मैं असेट्स के लिए भी करूंगा। असेट का वैल्यू बढ़ेगा तो क्या होगा? प्रॉफिट। ये इंक्रीज होगा तो प्रॉफिट ही होगा ना, और ये डिक्रीज होगा तो इसका वैल्यू लॉस में जाएगा। ठीक है, तो नॉर्मली हमने अब तक सुना था कि जो भी फायदा नुकसान है वो किधर लिखा जाता है, प्रॉफिट एंड, बट अब हम जो लिखने वाले वो लिखने वाले हैं capital reconstruction अकाउंट में, या तो रिकंस्ट्रक्शन को रिडक्शन अकाउंट भी कहते हैं।
capital reduction या तो रिकंस्ट्रक्शन। मतलब जो भी फायदा जो भी नुकसान होगा वो कहां जाएगा, capital reduction या तो कैपिटल रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में। इधर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट नहीं आएगा। क्लियर? पढ़ना है एडजस्टमेंट, फायदा नुकसान फायदा नुकसान देखना है और उसकी जर्नल एंट्री सॉल्व करनी है। इस टॉपिक में जर्नल एंट्री है एंड एट द एंड ये हो जाने के बाद कंपनी का बैलेंस शीट बना के देने का कि भाई तूने इतना लगाया था, ये फायदा ये नुकसान हुआ, अब इसका वैल्यू इतना है और ये नया कंपनी का बैलेंस शीट। टॉपिक इतना ही है, quite simple if your base for journal entries are clear. सीधा सीधा जर्नल एंट्री है, आपका जर्नल एंट्री हुआ, टॉपिक खत्म होगा। I will try my best, जितना मैक्सिमम सम करना है उतना मैक्सिमम सम मैं करवाऊंगा, ठीक है। ये टॉपिक को ऑप्शन में रखने का ट्राई नहीं करना, ओके। तो आज का सम जो है देख लो, एक बार रीड कर लो, फिर स्टार्ट करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन जब रीड करो ये टॉपिक को सिंपल वे में पढ़ो कि जो भी एडजस्टमेंट दिया है वो असेट से रिलेटेड है या लायबिलिटी से रिलेटेड है, ठीक है। असेट से रिलेटेड है तो उससे असेट का वैल्यू बढ़ रहा है कि कम हो रहा है, लायबिलिटी से रिलेटेड है तो उससे उसका वैल्यू बढ़ रहा है कि कम हो रहा है। खाली इतना ही सोचना है और कुछ नहीं सोचना है, ठीक है। पहला एडजस्टमेंट देखते हैं क्या दिया। तो क्वेश्चन दिया है Messrs Unwell Limited has incurred heavy losses since past few years. The company adopted a scheme of reconstruction on the basis of following summarized balance sheet. Balance sheet आपको बना के दिया गया है, बराबर है। एडजस्टमेंट में क्या दिया है, पहला एडजस्टमेंट देखते हैं। तो एडजस्टमेंट में दिया है the following scheme of reconstruction was approved by the court. First, 10% preference share to be reduced by rupees 20 per share. Adjustment किसके ऊपर है? 10% प्रेफरेंस शेयर। प्रेफरेंस शेयर क्या है? लायबिलिटीज है। क्या बोला उसने? 10% प्रेफरेंस शेयर जो है उसे आपको रिड्यूस करना है बाय रुपीज 20। छोटा सा एक खेल है, वर्ड प्ले बोलते हैं इसे, टू और बाय, ये वर्ड प्ले। टू और बाय का मतलब क्या है? टू मतलब पुराना शेयर निकाल के नया शेयर डालना है ऑफिस में। टू एंड बाय, बाय मतलब उतने से, टू मतलब उतना, बाय मतलब उतने से, टू मतलब उतना। सर क्या बोल रहे समझ में नहीं आ रहा है। मैं बोल रहा हूं दस रुपए का शेयर, सॉरी सौ रुपए का शेयर है, इसे रिड्यूस करना है टू रुपीज एटी। टू रुपीज एटी का मतलब क्या है कि सौ रुपए का शेयर, इसका कीमत कितना है? टू रुपीज एटी मतलब कितना कम करना है? बीस रुपए कम करना है, कीमत अस्सी करना है।
और मैं बोलता हूं 100 रुपए का शेयर है, रिड्यूस बाय 80 मतलब 80 रुपए कम करना है, वैल्यू 20 रुपया रखना है। वर्ड प्ले समझा? वापस एक बार, 100 रुपए का शेयर है, रिड्यूस करना है टू रुपीज एटी, टू रुपीज एटी मतलब 100 रुपए का शेयर है, 80 रुपया करना है, तो रिड्यूस कितना होगा? 20 रुपया कम होगा। 100 रुपए का शेयर है, 80 रुपए से कम करना है, तो इसका वैल्यू कितना आएगा? समझा? टू और बाय का मतलब कितने से कम हुआ यहां पे? इधर फर्क समझ में आया? टू और बाय का मतलब समझ में आ रहा है? 100 रुपए का सामान 280 मतलब उसका कीमत कितना होना चाहिए? 80 रुपया, तो कम कितना होगा? 20। बाय 80 मतलब 80 रुपए कम करो, कीमत कितना होगा? 20 रुपया। डिफरेंस समझा है? पक्का समझा है? हाँ या नहीं? अब क्वेश्चन में क्या बोला है जरा देखो। एडजस्टमेंट नंबर 1 क्या दिया है? एडजस्टमेंट नंबर 1 पहले अपने को 10% preference share to be reduce by rupees 20 का मतलब 20 रुपया कम करना है। बाय वर्ड आएगा तो पुराना शेयर निकालने का और नया शेयर डाल देने का, पुराना शेयर निकालने का, नया शेयर डाल देने का, पुराना शेयर निकालने का, नया शेयर बाय में, और टू में सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस का एंट्री पास करने का। फर्क समझ लो, अगर टू वर्ड दिया है तो आप कौन सी एंट्री पास करोगे? प्रॉफिट एंड लॉस की, सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस की। लेकिन बाय वर्ड यूज किया है तो क्या करोगे? पुराना शेयर निकालोगे और नया शेयर ऐड करो। समझ में आया क्या? क्लियर है? यहां पे क्या वर्ड यूज किया है? टू में सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस की एंट्री, बाय में पुराना शेयर निकालेंगे, नया शेयर ऐड करेंगे। कैसे देखते, इसमें एडजस्टमेंट क्या दिया है? 10% preference share to be reduce by rupees twenty. By rupees twenty मतलब 20 रुपया कम करना, तो नया शेयर कितने वाला आने वाला है? 80 वाला। 20 रुपया कम होएगा तो अभी नया शेयर का कीमत कितना आएगा? 80। तो अभी पुराना शेयर निकालेंगे, कौन सा शेयर? Preference share. देखो प्रेफरेंस शेयर कौन से साइड पे है? लायबिलिटी। शेयर होता है लायबिलिटी, कैपिटल होता है क्रेडिट, निकालने के लिए करेंगे डेबिट। कैपिटल होता है क्रेडिट, निकालने के लिए करेंगे डेबिट। तो डेबिट में लिखोगे 10% preference share capital account debit.
कितना कैपिटल है देखो जरा बैलेंस शीट के अंदर, preference share 4000, 10% preference share of 100 each fully paid up 4 lakh रुपया। तो पुराना शेयर निकाल दिया, निकाला कैसे मालूम पड़ा? कैपिटल होता है क्रेडिट, निकालने के लिए किया डेबिट, तो शेयर निकल गया। समझा? समझा? शेयर कितने वाला था ये? 100 रुपए वाला था। उसने क्या बोला? बाय कितना रुपीस कम करने बोला है? जब 20 कम करूंगा तो नया शेयर कितने का आएगा? तो 20 रुपया का शेयर जाएगा तो नया शेयर आएगा 80 वाला। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है क्रेडिट, कैंसिल करने के लिए डेबिट टू न्यू कितना परसेंट बोला है बोलो वहां पे एडजस्टमेंट में? 10% प्रेफरेंस शेयर, कुछ नहीं बोला है, तो to new preference share capital account कितना आएगा? 4000 शेयर था, एक का वैल्यू 100, टोटल था 4 लाख। अब मेरे शेयर का वैल्यू है 4000 शेयर इंटू एटी, तीन लाख बीस, तो नया शेयर का कीमत तीन लाख बीस। बट मैंने आपको 11th में बताया था जितना डेबिट उतना क्रेडिट होता है। 4 लाख डेबिट है तो 4 लाख क्रेडिट होना चाहिए, तो 20 रुपया क्या हुआ? बच गया। बोलेंगे कैसे? लायबिलिटी की पहले कितना था? 100 रुपया, अब लायबिलिटी कितना हुआ? तो 20 रुपया कम हुआ, तो मेरे लिए तो फायदा है ना। मैंने बताया था लायबिलिटीज का वैल्यू बढ़ेगा तो लॉस है और कम होएगा तो इनकम है। यहाँ पे कम ही हो रहा है ना, रिड्यूस हो रहा है, तो मेरे लिए क्या है? इनकम। कहाँ जाएगा? capital reduction अकाउंट में। याद आया? स्टार्ट में आज बताया, तो टू capital reduction अकाउंट कितना? 80,000। इसका नरेशन क्या आएगा? Being preference share reduce by rupees twenty, adjustment में दिया है 10% preference share reduce by 20, तो यहां पे क्या लिखूंगा? Being preference share reduce by 20, खत्म। नरेशन समझा? पक्का समझा है? अब आप लोग टीवाई में इतना तो नरेशन आपको आता रहेगा, ऐसा अजम्पशन है, फिर भी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं। पहला एंट्री डन, इसमें कोई प्रॉब्लम डाउट? वापस एक बार, 4 लाख का प्रेफरेंस शेयर था,
वो पूरा समझा, सिर्फ ये नहीं समझ में आ रहा है कि कौन सा डेबिट कौन सा क्रेडिट।
लायबिलिटीज का मतलब क्रेडिट होता है, असेट का मतलब डेबिट होता है। तो आपके क्वेश्चन में आप देखो जो लायबिलिटीज दिया है इसका मतलब वो क्रेडिट है और जो असेट दिया होता है इसका मतलब वो डेबिट है। अब लायबिलिटी होता है क्रेडिट, कैंसिल करना है तो क्या करोगे? डेबिट। असेट होता है डेबिट, कैंसिल करना है तो क्या करोगे? क्रेडिट। और कैंसिल करके क्या करना है वो सोचना है कि भाई इधर कैंसिल किया तो क्या करूं, नया लेके आओ।
नया लाया, और फिर जो डिफरेंस है वो किधर जाएगा, capital reduction अकाउंट में। इधर जो भी डिफरेंस आएगा, जिधर भी डिफरेंस आएगा, डेबिट में क्रेडिट में, जिधर भी डिफरेंस आएगा उधर यही अकाउंट आएगा। मतलब जगह खाली है, भाई को एंट्री दे दो, ये सबको सॉल्यूशन देने वाला है। ये टॉपिक का नाम है capital reduction. समझ में आया? internal reconstruction बोलो या capital reduction बोलो, एक ही बात। समझा ये आपको? पक्का समझा? 100%। सेकेंड एंट्री पे जाएंगे। सेकेंड एंट्री क्या है? Equity share to be reduce by 5 per share. Adjustment equity share पे रिड्यूस करना है बाय, पुराना शेयर निकालो नया शेयर डाल दो, बराबर है। इक्विटी शेयर कौन से साइड पे? लायबिलिटी साइड पे, मतलब क्रेडिट साइड पे। अभी फिर से कैंसिल करना है तो एंट्री आएगा equity share capital account debit. कितना है देखो इक्विटी शेयर, तो 1,60,000 शेयर, एक का वैल्यू 10, मतलब 16 लाख रुपए का कैपिटल है। ये निकाला, इसके बदले में कितना क्या आने वाला है शेयर, 5 वाला ही, तो 2 new equity share capital account. देख लो कैलकुलेशन, 1,60,000 शेयर, एक का वैल्यू 10 था, मतलब 16 लाख था। कितना रिड्यूस करने बोला है, 5, तो 10 में से 5 गया तो 5 ही बचेगा, तो नया शेयर भी 5 रुपए का ही रहेगा। वन लाख सिक्सटी इंटू फाइव मतलब 8 लाख, बराबर है। बाकी 8 लाख मेरे लिए फायदा रहेगा। 16 लाख का सामान अभी 8 लाख ही दे देगा, तो 8 लाख बच गया ना, बच गया मतलब फायदा है, फायदा मतलब capital reduction क्रेडिट में जाएगा, समझाइए। तो यहाँ पे आ जाएगा 8 लाख रुपीस टू जो भी डिफरेंस है capital reduction अकाउंट 8 लाख। इसका नरेशन क्या रहेगा? Being equity share reduce by 5 per share. समझा? नरेशन नहीं लिख रहा बिकॉज ऑफ स्पेस, और कोई रीजन नहीं है। अंडरस्टूड? ये आपकी सेकंड, अभी कोई डेट नहीं दिया है तो एंट्री नंबर 1 2 3 डाल देने का, ठीक। बढ़ेंगे नेक्स्ट, उसके बाद क्या दिया है? उसके बाद आपको दिया है debenture holder agree to forgo 50% of their interest, the payment of remaining 50% interest to be made immediately. Adjustment किसके ऊपर है? डिबेंचर इंटरेस्ट के ऊपर, डिबेंचर पे नहीं। तो देखो आपको बैलेंस शीट में इंटरेस्ट अक्रूड ऑन डिबेंचर दिख रहा है, कितना? 2 लाख रुपए। अब एडजस्टमेंट में क्या बोला है? एडजस्टमेंट में कहा गया है कि debenture holder agree to forgo 50% of their interest, the payment for remaining 50% interest to be made immediately. Clear है?
चैताली एडजस्टमेंट है, दो लाख रुपए मेरे को लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी मतलब पे करना है। लेकिन जब मुझे इसको पे करना है तो मैंने इसको क्या बोला, देख बाबा मेरा तो बिजनेस लॉस में चल रहा है, एक काम कर दो लाख के बदले में फिफ्टी परसेंट ले ले, बाकी फिफ्टी परसेंट माफ कर दे। एडजस्टमेंट क्या बोला है, fifty percent debenture holder interest ने क्या बोला भाई पचास टका माफ कर दो, लेकिन पचास टका अभी पेमेंट करेगा तो अभी पेमेंट कर, पचास टका दे, बाकी माफ किया। लाइबिलिटी है, देखो इंटरेस्ट कौन क्या है, लाइबिलिटी। मुझे पे करना था दो लाख, अभी कितना पे करूंगा, एक लाख, तो एक लाख का क्या आएगा, फायदा। समझा? इंटरेस्ट लाइबिलिटी मतलब होता है क्रेडिट, अब पे कर रहे तो क्या हो जाएगा, डेबिट। तो यहां पे आ जाएगा interest on debenture account debit, बराबर कितना डिबेंचर आएगा, चार लाख, सॉरी दो लाख। इसमें से पे कितना करना है, फिफ्टी परसेंट पे करना है तो पैसा जाएगा ना टू कैश और बैंक अकाउंट। अरे बराबर, पैसा जाएगा तो कैश और बैंक लिखोगे। कितना पैसा जा रहा है, एक लाख, बाकी एक lakh to capital reduction account कितना, समझ गया? इसका रीजन क्या, being interest on debenture forgo fifty percent claim. समझा? समझा? पक्का? डाउट है? नहीं समझा क्या सम, समझ में आया? नेक्स्ट उसके बाद क्या है, computer was to be written down by forty thousand. Computer चालीस हजार रुपए से कम करना है। कंप्यूटर क्या होगा, आपका असेट होगा, असेट होगा, उसका वैल्यू कम करना है। असेट होता है डेबिट, कम करने के लिए क्रेडिट, क्रेडिट करो टू कंप्यूटर। कितना कम करने बोल रहा है, अब मेरे प्रॉपर्टी का वैल्यू कम होएगा, फायदा कि नुकसान? जो भी नुकसान है वो कहां जाएगा, capital reduction में डेबिट में ही जाएगा, because debit all expense and losses, तो capital reduction अकाउंट डेबिट कितना? सर इधर टू बाय का कुछ नहीं है, टू बाय का कंसेप्ट इक्विटी और प्रेफरेंस शेयर्स के लिए, कैपिटल के लिए, समझ में? असेट के लिए नहीं, असेट थोड़ी पुराना असेट निकालेंगे नया असेट डालेंगे, नहीं, उधर वैल्यू कम हो रहा है तो कम हो रहा है, बढ़ रहा है तो बढ़ रहा है, उसकी एंट्री आती है, उधर फायदा नुकसान नहीं होता, उधर थोड़ी पुराना निकालेंगे नया डालेंगे, ऐसा नहीं हिसाब। समझा ही आपको? क्लियर? लाइबिलिटीज में कितने का वैल्यू बढ़ रहा है, टू वाला है कि बाय वाला है, वो चेक करना। अंडरस्टूड? Entry done. नेक्स्ट उसके बाद उसके बाद एडजस्टमेंट दिया है आपको लैंड एंड बिल्डिंग का। क्या दिया है? Land and building and furniture to be appreciated by 10%। उसके बाद वाला भी ले लेता हूं, stock to be appreciated by 60,000। ये दोनों को साथ में सॉल्व करता हूं क्योंकि स्टॉक भी असेट है, लैंड एंड बिल्डिंग भी असेट है, फर्नीचर भी असेट है और सब में वैल्यू बढ़ ही रहा है। उधर परसेंटेज में इधर अमाउंट में बढ़ रहा है ना, असेट का वैल्यू बढ़ रहा है। असेट होता है डेबिट, वैल्यू बढ़ाने के लिए भी डेबिट, क्योंकि वैल्यू कम करना है तो क्रेडिट, बढ़ाना है तो डेबिट ही करना पड़ेगा। असेट होता है डेबिट, वैल्यू बढ़ाना है तो भी डेबिट, लेकिन कम करना है तो क्रेडिट। अभी अपने को कौन से कौन से असेट का वैल्यू बढ़ाना देखो, लैंड एंड बिल्डिंग, तो लैंड एंड बिल्डिंग, फिर land and building account debit कर दो, दोनों को बढ़ाना ना, दोनों अलग अलग दिया ना, साथ में दिया नहीं, इसलिए दोनों अलग लिखना पड़ेगा। फर्नीचर अकाउंट डेबिट, बराबर है। स्टॉक का वैल्यू भी बढ़ाना है, स्टॉक अकाउंट डेबिट। मैंने साथ में किया, आपको अलग अलग करना है तो कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। अब सब प्रॉपर्टी का वैल्यू बढ़ेगा तो तुम्हारे लिए फायदा है, फायदा कहां जाएगा? capital reduction अकाउंट में। तो to capital reduction account, simple. Nominal account का रूल क्या है? Debit all expense and losses, credit all incomes in income है तो क्रेडिट, एक्सपेंस है तो डेबिट। सिंपल आ रहा है ना रूल। अब देखते हैं परसेंटेज के हिसाब से। लैंड एंड बिल्डिंग कितना बढ़ाने बोला है? दस दस टक्का दोनों का वैल्यू बढ़ाने बोला। तो लैंड एंड बिल्डिंग कितना दिया देखो जरा, लैंड एंड बिल्डिंग बारह लाख बीस और फर्नीचर चार लाख। दस टक्का मतलब एक का वैल्यू बढ़ेगा एक लाख बाईस हजार और एक का चालीस हजार। इधर आ जाएगा एक लाख बाईस हजार, इसका आएगा चालीस हजार। और स्टॉक कितना बढ़ाने बोला देखो, स्टॉक का वैल्यू टू बी इंक्रीज कितना परसेंट बोला है? एप्रिशिएटेड बाय सिक्सटी थाउजेंड, मतलब साठ हजार बढ़ेगा। टोटल कितना फायदा हुआ? एक लाख बाईस, सॉरी दो लाख बाईस हजार, तो पूरा जाएगा दो लाख बाईस हजार। समझा? समझ में आ रहा है प्रजापति फैमिली? पक्का ना? इसका reason being asset appreciated, simple. ज्यादा हार्ड फास्ट नरेशन के पीछे मत भागो, basic narration, simple narration, done यहां तक। नेक्स्ट उसके बाद क्या दिया है? Fictitious and debit balance of profit and loss account to be written off. Very important adjustment. And ये एक ऐसा एडजस्टमेंट है जो लोग बोलेंगे भी नहीं कभी कभी। जब आप कोई कंपनी रिकंस्ट्रक्ट करते हो तो आप भंगार का क्या करते हो? साफ सफाई करोगे तो भंगार बेचोगे ना। तो वैसे ही जब हम कंपनी रिकंस्ट्रक्ट करते हैं तो कंपनी में जो बोगस, कचरा, फिक्टिशियस असेट होता है बाय डिफॉल्ट उसे भी निकालना होता है।
आज तो इधर लिख के दिया कि जितने भी फिक्टिशियस असेट है, प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस है, preliminary expenses, miscellaneous expenses, asset side पे ना कुछ ऐसा असेट होता है जो असेट होता नहीं फिर भी लिखते हैं अपन। जैसे मैंने प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस लिख दिया, अरे प्रिलिमिनरी एक्सपेंस एक्सपेंस है, असेट थोड़ी है। डिबेंचर इशू एक्सपेंसेस लिख दिया, शेयर इशू एक्सपेंसेस लिख दिया, ऐसे सब असेट्स अगर लिए रहेंगे उसे फिक्टिशियस या बोगस असेट कहते हो। अगर एडजस्टमेंट नहीं भी दिया है तो भी इस भंगार को बेच देना है। बात समझा? अब बेचना रूल मतलब क्या है, असेट होता है डेबिट, निकालने के लिए क्रेडिट, और निकाल के अपने को फायदा ही होने वाला है या नुकसान ही होने वाला है, मतलब capital reduction में ही जाएगा। ओके, अब असेट का वैल्यू कम है तो नुकसान हो रहा है यहाँ पे, सिंपल हिसाब वही है। क्या बोला उसने, जितने भी फिक्टिशियस असेट है debit balance of profit and loss तो निकाल देना। तो देखते क्या क्या है अपने पास फिक्टिशियस असेट के अंदर। अपने पास दो फिक्टिशियस है, एक शेयर इशू एक्सपेंसेस है और दूसरा प्रॉफिट एंड लॉस है, बस ये दो चीज है। ये दोनों चीज को क्या करना है, निकाल देना है। दोनों असेट है, निकालने के लिए क्या करोगे, असेट होता है डेबिट, निकालने के लिए करोगे क्रेडिट। तो यहाँ पे क्रेडिट साइड पे लिखूंगा, क्या क्या लिखूंगा, to share issue expenses account, to profit and loss account. अब ये निकाला, असेट का वैल्यू कम किया तो मेरे लिए लॉस है, लॉस है तो कहां जाएगा, capital reduction अकाउंट डेबिट। कितना जरा देखो, शेयर इश्यू एक्सपेंसेस कितना है 40, और प्रॉफिट एंड लॉस 14 लैक्स, तो 14 लाख 40 हो जाएगा ये, सिंपल हिसाब, समझा। इसका narration being fictitious asset written off. उसके बाद क्या देखो जरा, नेक्स्ट एडजस्टमेंट आपको दिया है, cost of reconstruction was 50,000। हमको ये सब करने में 50,000 का खर्चा हुआ, खर्चा एक्सपेंस, अरे जन एक्सपेंस है मतलब debit all expense and losses, expense है तो डेबिट में किस चीज का, रिकंस्ट्रक्शन का, बोले तो capital reconstruction, that is capital reduction account debit. खर्चा हुआ तो पैसा जाएगा टू कैश और बैंक अकाउंट। कितने का खर्चा हुआ, 50,000 डेबिट, 50,000 क्रेडिट। अंडरस्टूड चैताली, अंकिता, समझ रहा है ना चौबे जी? ठीक है, नेक्स्ट उसके बाद क्या है, 75% of the creditor agree to forgo their claim by 10%। Creditors के ऊपर एडजस्टमेंट है। जरा देखो आपको क्वेश्चन में क्रेडिटर्स कितना दिया है, क्रेडिटर्स का वैल्यू कितना दिया है जरा बताओ। टोटल क्रेडिटर्स का वैल्यू आपको दिया है, आ, 8 लाख रुपए, ध्यान से एडजस्टमेंट देखना। 8 लाख के ऊपर एडजस्टमेंट है, बोल रहा है कि इसमें जो 75% क्रेडिटर्स है, तो 8 लाख का 75% वैल्यू निकालो, कितना है, 6 लाख, बराबर। ये 25% कुछ बोल ही नहीं रहा है, ये लोग चुपचाप बैठे, जो चुपचाप बैठे इसके बारे में सोच रहे नहीं, अपन इसके बारे में सोच रहे। क्या बोला इसने, 75% क्रेडिटर बोल रहे हम हमारा 10% क्लेम माफ करेंगे। अब ये लोग माफ कब करेंगे, जब हम इनसे पेमेंट करेंगे। पेमेंट करोगे तो माफ होगा, पेमेंट नहीं करोगे तो माफ होगा क्या, नहीं। मतलब 6 लाख का पेमेंट करना है, तो जब इनको पेमेंट करने जाओगे तो उन्होंने क्या बोला, 10 टक्का मत दे, मतलब 60,000 मत दे, पांच लाख चालीस सौ दे दे, बराबर। समझा? क्रेडिटर्स होता है क्रेडिट, कैंसिल करने के लिए डेबिट। कितना क्रेडिटर कैंसिल होगा, 6 लाख का, 8 लाख का नहीं। फर्क समझा ना? 8 लाख के ऊपर एडजस्टमेंट नहीं है, एडजस्टमेंट सिर्फ 75% के ऊपर है, बोले तो 6 लाख के ऊपर। अंडरस्टूड, क्लियर? तो क्रेडिटर्स होता है क्रेडिट, कैंसिल करने के लिए डेबिट कर देंगे। यहाँ पे, यहाँ पे आएगा क्रेडिटर्स अकाउंट डेबिट टू, पैसा जाएगा बोले तो कैश और बैंक अकाउंट, तो और अपने लिए फायदा होगा capital reduction. 6 लाख देना था, हमने सिर्फ 5,40,000 दिया, तो 60,000 का फायदा हो गया। समझा? 10 टक्का माफ हुआ, 10 टक्का बच गया, बाकी तो पेमेंट करना पड़ा 6 लाख। क्लियर है? हाँ हाँ। क्रेडिटर्स 8 लाख मतलब पे करना था, उसमें बोला 75% क्या बोल रहे हैं, अरे मेरा 6 लाख का बाकी कब दे रहा है, मिला यार पैसे नहीं है, एक काम कर अब भी देता है ना 10 टक्का माफ, 10 टक्का मतलब 60,000 माफ, बाकी दे दे, अभी दे, तो मिला ठीक है 5,40,000 ले ले, 60,000 बच गया, फायदा हो गया। समझा? हाँ पक्का ना? चलिए डन। उसके बाद क्या है, रीजन क्या आएगा इसका, being creditors, being creditors paid at discount, 10% discount आया ना, 10% डिस्काउंट। नेक्स्ट उसके बाद क्या है जरा देखते हैं। उसके बाद दिया है रिड्यूस डेटर बाय 70,000, डेटर्स का वैल्यू 70,000 कम करना है। डेटर्स बोले तो असेट, असेट का वैल्यू कम करना है, असेट होता है डेबिट, कम करने के लिए क्रेडिट, हाँ या नहीं? तो टू डेटर्स अकाउंट कितना कम करना है, 60,000। असेट का वैल्यू कम है तो नुकसान होगा, हाँ हाँ 70,000 लिख देता हूं, सबर, 70,000 ये लो बेटा 70,000 बस। अब कोई डाउट? डन। और कोई एडजस्टमेंट है क्या? देखो डिबेंचर होल्डर के ऊपर एक एडजस्टमेंट है, वो एडजस्टमेंट पूरा कंप्लीट लिखो।
Small correction in PDF also, note down करके लिखना। ये करेक्शन है एडजस्टमेंट नंबर थर्ड पे। Debenture holder agree to settle their claim, debenture holder agree to settle their claim by issue of, by issue of, by issue of new 11% debenture, new 11% debenture of 14 lakhs, of 14 lakhs. They also agree to forgo 50%. बाकी आपका जो आगे क्वेश्चन में दिया है वो सेम है। They also agree to forgo 50% of their interest, the payment of the remaining 50% interest to be made immediately. हमने जो डिबेंचर का इंटरेस्ट का एडजस्टमेंट सॉल्व किया था, ये वाला, ये इनकम्प्लीट एडजस्टमेंट था, मैंने अभी आपको टोटल एडजस्टमेंट दिया है। एडजस्टमेंट में दिया है डिबेंचर होल्डर बोल रहा है हम हमारा क्लेम माइनस करेंगे नया शेयर इश्यू करके, कितने का, 14 लाख का, बराबर है। मतलब पुराना शेयर निकालेंगे, नया शेयर डाल देंगे, प्लस इंटरेस्ट का जो हमने ऑलरेडी पहले सॉल्व कर दिया, ठीक है। तो खाली एक ही एडजस्टमेंट अपने को सॉल्व करना है, डिबेंचर। डिबेंचर क्या होता है, क्रेडिट, लाइबिलिटी मतलब क्रेडिट ना। अब कैंसिल करना है तो हो जाएगा डेबिट, यहाँ पे आएगा 10% डिबेंचर अकाउंट डेबिट। कितने का डिबेंचर था हमारा पुराना, 20 लाख, इसके बदले में नया डिबेंचर आएगा टू 11% डिबेंचर अकाउंट, कितना, 14 लाख का। देखो एडजस्टमेंट में लिख के दिया है, पुराना शेयर के बदले में नया डिबेंचर आने वाला है 14 लाख का, तो 20 के बदले में 14 ही आ रहा है, मतलब 6 लाख का फायदा हो रहा है। तो 2 किधर जाएगा, capital reduction अकाउंट, कितना, 6। और कोई एडजस्टमेंट है क्या, नहीं, मतलब इस कंपनी में इतना रिकंस्ट्रक्शन हुआ है, समझा। अब इस रिकंस्ट्रक्शन में क्या मुझे कोई फायदा नुकसान हुआ है क्या, वो चेक करूंगा मैं। अगर हुआ है तो वो कैलकुलेट करके दिखाना है, नहीं हुआ है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। वो कैसे मालूम पड़ेगा, तो आप एक रफ अकाउंट प्रिपेयर करोगे, सीआर मतलब capital reduction, रफ, फेयर नहीं। अगर फेयर बोला है तो फेयर, इसमें कुछ ऐसा बोला नहीं है तो हम इतना फोकस नहीं करेंगे। पहला समय इसलिए दिल पे लेंगे नहीं, हाँ पहला समय दिल पे लेंगे नहीं, वही बोल रहा हूँ। इधर इधर ढूंढे capital reduction, कौन से साइड पे, क्रेडिट साइड पे, कितना है, 80,000, लिख दो 80,000। capital reduction फिर से क्रेडिट है 8 लाख।
Capital reduction, capital reduction credit में एक लाख, capital reduction डेबिट में चार चालीस हजार, capital reduction, capital reduction credit में दो लाख बाईस हजार, बराबर। capital reduction डेबिट में चौदह लाख चालीस हजार, बराबर। capital reduction डेबिट में पचास हजार, capital reduction क्रेडिट में है साठ हजार, capital reduction डेबिट में सत्तर हजार, capital reduction क्रेडिट में छह लाख। चलो फटाफट टोटल ले लो और देखो टैली हो रहा है क्या। मेरे हिसाब से ये साइड का टोटल ज्यादा है। कौन से साइड का? क्रेडिट में अठारह लाख बासठ हजार, eighteen lakh sixty two thousand, eighteen lakh sixty two thousand. मतलब फायदा ही होगा, इनकम ज्यादा है एक्सपेंस कम है तो प्रॉफिट आएगा, हाँ या नहीं? Reduction debit all expense credit all income, तो इनकम हुआ eighteen lakh sixty two thousand का। माइनस करके बताओ कितना आ रहा है, कितना? Two lakh sixty two thousand का प्रॉफिट हुआ, हाँ या नहीं? प्रॉफिट जो भी हुआ वो जाएगा कैपिटल रिजर्व अकाउंट में। सर अगर लॉस हुआ तो लॉस को कहते हैं गुडविल, प्रॉफिट को कहते हैं कैपिटल रिजर्व और लॉस को क्या कहते हैं? गुडविल। समझ में आया क्यों सर ऐसा? देखो आप बिजनेस रिकंस्ट्रक्ट कर रहे हो, आपने बिजनेस में बोगस असेट दिखाया तो आपको लॉस हुआ, तो आपने आपका नाम बड़ा करके दिखाया तभी लॉस हुआ ना, इसके लिए गुडविल। और फायदा हुआ मतलब आपने कहीं ना कहीं बिजनेस में प्रॉफिट रखा है, रिजर्व करके रखा है, इसलिए कैपिटल रिजर्व। अब ये बैलेंस कौन से साइड पे आया, तो इसकी एंट्री क्या आएगी? इसकी एंट्री आएगी capital reduction account debit to capital reserve account. कितना रिजर्व हुआ है? Two lakh sixty two thousand, two lakh sixty two. Sum complete हो गया। ऐसा सम है, हर सम ऐसे ही सॉल्व करना है, जर्नल एंट्री के ही इसके मैक्सिमम फोकस उसी पे करना है। जर्नल एंट्री देखो मैंने कुछ नया नहीं किया, बढ़ रहा है कम हो रहा है, बढ़ रहा है कम हो रहा है, लेजर अकाउंट बनाने का क्रॉस चेक करना है, ये रफ में बना है, जब फेयर में बनाएंगे तो खाली क्रेडिट में क्या लिखना है, डेबिट वाले का नाम, डेबिट में क्या लिखने का, क्रेडिट वाले का नाम, और कुछ भी नहीं करना है। लेजर भी बनाएंगे, बैलेंस शीट भी बनाएंगे। टॉपिक पूरा मैंने बता दिया, यही है टॉपिक, बाहर का कुछ भी नहीं, खाली एडजस्टमेंट में थोड़ा ट्विस्ट देते हैं, जैसे यहाँ पे कैसा एडजस्टमेंट ट्विस्ट दे दिया वैसा ट्विस्ट देंगे और कुछ नया नहीं करेंगे लोग। समझा आपको पक्का? होपफुली आपको वीडियो पसंद आया रहेगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching the video.